हेलो डिये स्टूरेंट्स वेलकम बेक टू और अज की जो वीडियो है प्यारे बच्चो उसमें हम डस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 42 फोर क्लास 10th सब्चेक्ट इंगलेश है और ये वक्षीट आपके लिए 13th of December 2021 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो वक्षीट है उसम है Glemses of India ठीक है उससे ये एक्स्ट्रेक्ट लिया गया है और जो चप्टर 7 है आपका उसके 3 पार्ट है फर्स्ट है एबेकर फ्रॉम गोवा सेकिंड पार्ट आपको कुर्ग दिया गया है और थर्ड है आपका टी फ्रॉम आसाम तो ये जो एक्स्ट्रेक्ट है ये आपको फॉस्ट पार्ट से जो है दिया गया है बेकर फ्रॉम गोवा ठीक है सो वक्षीट शू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को भी प्रिस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे आज की व तो थोड़ा सा इसके वारे में समझ लेते हैं कि इसमें क्या दिया गया है जो यह पार्ट है आपको इस गाओं का सीण है वह आपको यहां पर बताया गया है इसमें राइटल जो है वो एक very आप कहा सकते हो lucid picture एक traditional गाउं की जो village होता है clear उसकी show कर रहे हैं यहाँ पे एक baker है ठीक है उनके बारे में यहाँ पर बताते हैं कि writer जो है किस तरह से writer अपनी पुरानी यादों को ताजा करता है यह आप कहा सकते हो कि chapter के माध्यम से ठीक है जो goa है वहाँ पर आप कहा सकते हो पुर्तगाली जो थे जो Portuguese थे उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा है और उनके जो traditional काम थे वो आज भी वहाँ पर देखे जा सकते हैं और ऐसा ही एक traditional काम था वहाँ पर रोटी बनाने का आज भी वहाँ पर जो रोटी बनाने वाली बठिया हैं वो सभी आज भी वहाँ पर पर प्रचलित हैं और उनका आप कहा सकते हो कि यह traditional काम था जो traditional family work होता है ना वो वहाँ पर काम था और जो बेकर होते हैं उनको goa में पाडेर कहा जाता था क्या कहा जाता था पाडेर उनको वहाँ पर कहा जाता था तो जो यहाँ पर writer है वो goa में अपने जो childhood है बचपन है उसकी दिनों को याद करता है जब एक बेकर उसका बहुत अच्छा friend होता था और वो जो friend था उसका वो जो है गाउं में दो बार चकर लगाता था अपनी ट हम इसको read करेंगे और जो भी इसमें word है difficult word है उनको देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले जो word आया ना glimpses जैसे की नाम दिया गया है glimpse of India glimpse का मतलब होता है जहाकिया होती है ने जैसे views वो दिया गया है इंडिया का जो जहाकिया है अलग-अलग जो state है उसकी अलग-अलग characteristics है अपनी एक विविदता है तो वो चीज यहाँ पर दिखाया गया है तो देखें what we longed for were those bread bangles which we choose carefully clear तो इसमें क्या कहा गया है कि what we longed for were those bread bangles कि हम जो दोड़ दे थी writer क्या कहता है कि जैसे ही वो baker वहाँ पर आता था जिसको पाड़ेर कहा जाता था जैसे ही वो रोटियां बेचने के लिए आता तो क्या होता कि हम दोड़ पड़ते थे clear क्यों दोड़ पड़ते थे for the bread bangles bread bangles के लिए हम वहाँ पर दोड़ पड़ते थे sometime it was sweet bread of special make जो है कभी-कभी जो मिठी रोटी होती है रोटियों जो है उनके लिए भी हम दोड़ पड़ते थे the baker made his musical entry on the scene with the जांग-जांग sound of his specially made bamboo stuff उसकी पास जो है एक musical instrument था जो की bamboo जो stuff होता है bamboo यानि पास से बना हुआ तो वो संगीत बजाता हुआ संगीत में आवाज कैसी थी जांग-जांग की आवाज जो है वो होती थी ऐसे बजाता हुआ मारता हुआ वो ठक-ठक की आवाज करता हुआ वो आता था one hand supported the basket on his head एक हाथ जो है उसका सिर पर जो टोकरी रखता था ना पकड़ता था तो उसको पकड़ता था एक हाथ से and the other banged the bamboo on the ground और दूसरे से वो बास से आवाज करता था ऐसे नीचे जैसे मारते है न तो उससे आवाज करता था he would greet the lady of the house with good morning वो जो घर में जो औरते होती थी उनको जो है क्या कहता था शुब प्रबात यानि good morning कहकर उनका स्वागत करता था and then place his basket on the vertical bamboo उसके बाद वो अपनी टोकरी को सीधे बास पर जो है रख देता था ऐसे बास के उपर खड़ा रख देता था we kids would be pushed aside with a mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant जो बच्चे थे उनको क्या किया जाता था डाट फटकार कर रहे रिब्यूक क्या होता है डाट ना होता है तो जो बच्चे थे उनको थोड़ा सा डाट कर और side कर दिया जाता था और रूटिया जो है वो नोकर को दे दी जाती थी but we would not give up लेकिन हम हार जो है नहीं मानते थे give up का मतलब क्या होता है हार मानना तो हम हार नहीं मानते थे we would climb a bench और the parapet and peep into the basket ठीक है somehow हम किसी तरह जो मुंडेर होती है climb a bench bench के उपर चड़ कर जो है जो मुंडेर होती है parapet क्या होता है जो इंटों की बनी हुई जागते थे I can still recall the typical fragrance of those lofs मुझे अभी भी उन रोटियों की महक जो है वो याद है मैं उनको याद कर सकता हूँ ठीक है लोफ्स कहा है न रोटिया लोफ्स for the elders and the bangles for the children बड़ों के लिए रोटिया होती थी और बच्चों के लिए चूड़ीदार गोल रोटिया होती थी चूड़ीदार ऐसे बनाई हुई रोटिया बच्चों के लिए होती थी जिसको देखके बच्चे जो है वो उनकी तरफ भागते थी उसके बाद अब यहाँ पे आपको mcqs question भी दिये गए है और साथ में आपको बचो long answer question भी दिये गए है जैसा कि आपको पता है कि ऐसे 2 में आपके दोनों ही pattern जो है वो cover किये जाएंगे आपकी बार तो आपका paper complete mcqs हुआ है लेकिन आप जो second term का exam होगा आपका उसमें mcqs होंगे कुछ साथ में long answer type भी question आपको देखने को मिलेंगे तो दोनों ही तरह के question आपको यहाँ पर अब दिये गई है जांग जांग sound जांग जांग sound जो है वो क्या produce करता है a. bells on the bamboo pole b. dragging of the baker basket c. coins in the lady purse d. third of the stuff ठीक है तो जो stuff था clear तो ऐसे कोई बिज़े को bell तो नहीं लगए थी coins भी नहीं थे and dragging of the baker basket यह भी नहीं है तो इसका answer d. हो जाएगा third of the stuff d. इसका right answer रहेगा next देखिए which of the following statement is true इनमें आपको बताना है कि कौन सी statement वो true रहेगी hot tea was used to wash and clean at home ऐसा नहीं था ठीक है the author still remember the aroma of the lobs तो यह ठीक है उसको याद था अभी भी याद है कि वो बता रहे है न ऑथर कि मुझे अभी भी उन lobs की जो aroma है जो smell है वो याद है c. यह था baker carried the basket on his head तो basket उसने अपने सिर पर लिए होता था sweet bread was made of mango leaves sweet bread जो है mango leaves के बनते थे ऐसा नहीं था तो बच्चो देखो इसके अंदर क्या है कि आपका B और C दोनों ही ठीक है clear बट यहाँ पे एक ही आपको बताया गया है तो आप दोनों ही इसमें ठीक लिखेंगे B और C बोथ are true clear तो आप ऐसे करके लिखेंगे ठीक है B and C both statement are true next देखिए choose one word that is similar in meaning to rebuke rebuke का similar meaning क्या है rebuke का मतलब क्या होता है डाटना तो इसका meaning क्या होगा reprimand तो यह जो है reprimand यह meaning होता है next देखिए question number two three and four इसको हम discuss करेंगे question number two दिया गया है why did the children rush out when the baker arrived at their house बच्चे जो है वो क्यों बहार भागते थे जब जो बेकर है उनके घर पर आता था तो children used to rush out to get their favorite bread bangles and sometime it was for sweet bread of special make ठीक है तो बच्चे जो है वो favorite bread bangles के लिए भागते थे और कभी कभी वो जो मीठी रोटी लाता था उसके लिए भागते थे तो इसमें four four जाय है यह आएगा next देखिए question number three जो दिया गया है what different things does a pedder make for special occasion ठीक है क्या different thing जो है वो पैडर बनाता था what is the significance of these food items in the goa way of life ठीक है तो जो goa की जो way of life है उसके लिए उसका क्या significance था so आप लिखेंगे in marriage the sweet bread known as the known as the so answer लिख देंगे in marriage the sweet bread known as the bowl was popular ठीक है sweet bread जो है उसको क्या कहा चाता था बॉल कहा चाता था and वो marriage में बनता था the lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of a daughter engagement daughter की जो engagement होती थी तो उसके अवसर पर sandwiches बनाई जाती थी as bakery is a profitable profession of goa तो bakery जो है वो profitable profession था goa का so it shows the love for bread is enormous तो ये जो है क्या significance था कि वो दिखाता था कि love bread के लिए love जो है goa के लोगों का ठीक है यह आप answer लिखतेंगे next देखिए question number 4 है the tiger never brushed his teeth who is being compared with the tiger and why ठीक है जो tiger है वो कभी brush नहीं करते हैं अपने दातों को तो ये किस से compare किया गया तो children से compare किया गया है the children are as free as the tiger in the jungle जैसे jungle में tiger free होते हैं ऐसे बच्चे free थे they do not care about brushing their teeth वे अपने दातों की brush की कोई चिंता नहीं थी उनको और washing their mouth जैसे tiger को कोई चिंता नहीं होती है they start eating as soon as they wake up वो जैसे ही उठते थे वो जो खाना शुरू कर देते थे next देखिए अब आपको दिया गया है question 5 choose the correct option to fill in the blanks अब यहाँ पे आपको correct option से fill up complete करने है so those eaters of loves इसमें आचाएगा might have vanished those eaters of loves might have vanished but the makers are still there clear जो eaters हैं वो रोटियां खाने के वो शायद ही नहीं है लेकिन जो makers हैं वो आज भी वहीं पर है we still have among us the mixture, the molder and those who bake the loaves clear now those age old time tested furnace still exist कि वहाँ पर अब भी जो बटियां हैं बेक करने की जो बटियां होती हैं वो अब भी वहीं पर still exist करती है the fire in the furnaces जो बटियां है उनकी जो आग है has not yet been extinguished कि उनकी जो आग है वो अभी भुजी नहीं है तो यह sentence जो है आप यहां से complete कर देंगे तो यह थी बच्चों आपकी आज की English की worksheet I hope सभी बच्चों को यह clear है कोई भी doubt है तो आप पूच सकते हो अगर आप बच्चों को वीडियो अच्छे लगी और समझ में आया है तो आप वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजे शेर कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे तो थैंक्स पर वाच्चिंग स्टूडिंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वरक्षीट के साथ टेक केर बाई बाई